अक्सर लोगों की ये शिकायत रहती है कि जनप्रतिनिधि चुनाव जीत के जाते हैं जो पांच साल बाद ही आते हैं वोट मांगने। मैंने लोगों की इस मिथक को दूर करा। आपका विधायक आपके द्वारा अभियान के अंतर्गत हम दिवाली के बाद लगातार जनता के बीच में जाते हैं। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया है कि अब की बार दो सौ पार, और दो सौ पार ही दो सौ से ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी की आएगी और चौथी बार माननीय शिवराज सिंह जी चौहान मुख्यमंत्री बनेंगे। जो लोग तात्कालीन लाभ उठाना चाहते हैं वो इस तरह के भोजन भंडारे करते हैं, कथा करते हैं। तो आने वाले समय में मेरा लक्ष्य होगा कि जितने भी विधानसभा क्षेत्र मांग एक है उसकी समस्त बस्तियों को हम वेद कर लें, इसलिए हमारे प्रयास भी चल रहे हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका the talented India talk show में। और आज चर्चा एक ऐसे जनप्रतिनिधि से जिन्होंने हमेशा विकास की राजनीति को तवज्जो दी है। जी हां, इनके क्षेत्र में कभी जनता उठकर उनके द्वार नहीं गई, बल्कि वे स्वयं चलकर जनता के द्वार तक पहुंचे हैं। जब जब बात विकास की आई है, जब जब बात क्षेत्र को नई सौगात देने की आई है, तो Indore विधानसभा क्षेत्र क्रमांक एक से विधायक Sudarshan Gupta ने अपने लोगों को निराश नहीं किया है। आज talented India talk show में उनकी विकास की राजनीति पर चर्चा कुछ ऐसे ही पहलुओं पर। भाई साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
और पहला सवाल यही है कि विधानसभा क्षेत्र क्रमांक एक बीते दो कार्यकाल से आपके जो कार्यकाल है उनमें विकास को देख रहा है, किस तरह से क्षेत्र में विकास हुए हैं और जनता से जुड़ने का जो आपका फॉर्मूला है ये किस तरह का है?
आपको बता दूं, विधानसभा क्षेत्र मांग एक पूरे Indore में सर्वाधिक गंदी बस्तियां, झुग्गी झोपड़ी, अवैध कॉलोनियां मेरी विधानसभा में। और यहाँ पर पूर्व में आ, खेत की जमीन पर अवैध कॉलोनाइजरों ने प्लाट काट दिए, गरीब लोगों ने प्लाट ले लिए, उस पर मकान बना लिए, और जो मूलभूत जो सुविधा है वो सुविधा का अभाव था। और लोगों की ये अपेक्षा थी कि हमको कम से कम जो मूलभूत सुविधा तो मिल जाए, क्योंकि जो अवैध कॉलोनी होती है तो वहाँ तो कॉलोनाइजर उसको पूरा डेवलप करता है, मगर जो अवैध कॉलोनी उसमें केवल प्लाट काट के दे देते हैं और लोग मकान बना लेते हैं। तो वहाँ पर ड्रेनेज नहीं है, वहाँ पर नर्मदा की लाइन नहीं है, वहाँ पीने का पानी नहीं है, वहाँ पे सड़क नहीं है, वहाँ बिजली के खंभे नहीं है, वहाँ ट्रांसफार्मर नहीं है, वहाँ स्ट्रीट लाइट नहीं। तो वो उन लोगों की डिमांड थी कि सबसे पहले हमारे को ये। जब मैं चुनाव जीता उसके बाद मैं जनता के बीच में गया और जनता से मैंने जब बातचीत की तो उनकी अपेक्षा थी कि हमको कोई बहुत ज़्यादा उसमें अपेक्षा आपसे नहीं, हमको मूलभूत सुविधा मिल जाए, क्योंकि लोग पाँच पाँच किलोमीटर आठ आठ किलोमीटर अब पीने का पानी लेने जाते थे। सड़कों पर ड्रेनेज का, का गंदा पानी में बेरा था, जगह जगह पर गंदा पानी भरा हुआ था, रोड नहीं थी, बिजली के खंभे नहीं थे, लोग दो दो एक किलोमीटर, एक एक दो दो किलोमीटर दूर से बिजली के जहाँ ट्रांसफार्मर लगे थे वहां से कनेक्शन लेके और ये अपने बांस में लगा लगा के अपने कनेक्शन घर पे लेके आते थे। तो उनकी ये था कि हमको बिजली मिल जाए, ये हो जाए। तो सबसे पहले मेरा प्रयास रहा कि वहाँ पर जो मूलभूत जो सुविधा है उनको सुविधा उनको हमने उपलब्ध कराने का प्रयास किया। एक सरकार की योजना आई थी R A P D R P योजना, उसके अंतर्गत मैंने पिछले कार्यकाल में लगभग दस हजार से अधिक हमने बिजली के खंभे लगवा दिए, लगभग आठ सौ नौ सौ से अधिक मैंने ट्रांसफार्मर लगा दिए और कम से कम अभी तक हमने साढ़े चार सौ से अधिक हमने बोरिंग करा दी। क्योंकि वहां पर चूंकि अवैध कॉलोनी अवैध कॉलोनाइजरों ने एक इंच जमीन भी छोड़ी के कहीं ना बगीचे के लिए जमीन छोड़ी है, ना कोई खेल का मैदान छोड़ा और ना कोई हम कोई विकास कर सके, जैसे नर्मदा की पानी टंकी टंकी बना सके। तो वहाँ पीने के पानी की भी तकलीफ थी। तो हमने सांसद निधि से, विधायक निधि से, नगर निगम से, Indore विकास प्राधिकरण से, अन्य राज्यसभा जो सदस्य रहते उनकी निधि से हमने बोरिंग कराया और बोरिंग कराकर लोगों को वो घर घर तक पानी पहुंचाने का प्रयास किया। और इसी तरह जो बड़े बड़े काम थे, चूंकि गरीब बस्ती थी तो यहाँ पर लोगों की अपेक्षा थी कि आ, सरकारी अस्पताल नहीं है, तो वहाँ पर हमने जगह ढूंढी तो एक तेरह एकड़ जमीन मिली बाणेश्वरी कुंड के सामने, और वहाँ पर भी वहाँ उसमें पूरे अवैध कॉलोनाइजर की योजना थी कि उसमें भी प्लाट काट दें सरकारी जमीन पे। तब फिर मैंने वहाँ के उनका कब्जे हटवाया और कब्जे हटवा कर उस नजूल की जमीन को हमने स्वास्थ्य विभाग को दिया और आज वहां पर सरकारी अस्पताल लगभग बन के तैयार हो गया और साढ़े चार करोड़ रुपए की लागत से उसका लोकार्पण बना। उसके लोकार्पण हमारे मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी चौहान ने लगभग दो ढाई महीने पहले किया और अब लोग वहाँ गरीब लोग वहाँ पर हो रहे हैं। जहां जहां पर आवश्यकता थी वहां नर्मदा की पानी की टंकी बनाई, जहां जहां आवश्यकता थी वहां पर मूलभूत सुविधा दी, सड़कों का चौड़ीकरण करा और उसी तरह जहां जहां पुल पुलिया बनाने का काम था वो सब हमने किया। अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि जनप्रतिनिधि चुनाव जीत के जाते हैं जो पांच साल बाद ही आते हैं वोट मांगने। मैंने लोगों की इस मिथक को दूर करा। आपका विधायक आपके द्वारा अभियान के अंतर्गत हम दिवाली के बाद लगातार जनता के बीच में जाते हैं। एक दिन पहले जी हमने एक पूरा कैलेंडर बना लेते हैं, हम उसको प्रसारित करते हैं और उसके बाद जनता के बीच में जाते हैं। एक दिन पहले हमारा रिक्शा अनाउंस करता है कि कल विधायक जी आपके द्वार पे आएंगे, आपकी कोई समस्या हो आपसे मिलने आएंगे, आप मिल सकते हो। और जब हम जाते हैं तो भी हमारा रिक्शा अनाउंस करते हुए जाता है, लोग घरों के बाहर आ जाते हैं, हम उनसे मिलते हैं, उनसे संपर्क करते हैं, उनकी जो समस्या उसको नोट करते हैं, उनकी समस्या नोट करते हैं, उनके नाम से नोट करते हैं, उनके पते मोबाइल नंबर हम नोट करते हैं और फिर उनकी समस्या हल करने के बाद उनको बताते हैं। तो इस तरह ये हमारा ये अभियान चलता है और जनता के बीच हम निरंतर संपर्क में रहते हैं। मैं नियमित रूप से लगभग साढ़े नौ बजे से तीन बजे तक मैं अपने कार्यालय पे बैठता हूँ और कोई भी व्यक्ति को आसानी से मैं वहां पर उपलब्ध हो जाता
भाई साहब, क्षेत्र क्रमांक एक एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां की राजनीतिक तासीर बहुत अलग अलग है। जहां हम एक तरफ देखते हैं भोजन भंडारे, कथाएं, इस तरह के बड़े बड़े आयोजन चलते हैं, वहीं दूसरी तरफ आप लोगों के द्वार द्वार तक जाते हैं, विकास यात्राएं निकालते हैं, बूथ स्तर पर सम्मेलन आयोजित करते हैं। किस तरह से इन दोनों राजनीतियों को आप देखते हैं अलग अलग?
हूँ। जो लोग तात्कालीन लाभ उठाना चाहते हैं, वो इस तरह के भोजन भंडारे करते हैं, कथा करते हैं। मगर मेरा उद्देश्य लंबा है कि हम हमारा उद्देश्य साफ है कि जिस तरह पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय ने बताया कि समाज के अंतिम छोर के व्यक्ति का उत्थान करना हमारा लक्ष्य होना चाहिए, उसी लक्ष्य को लेकर हम काम करते हैं। क्योंकि जैसा मैंने बताया कि गरीब बस्तियां हैं, झुग्गी झोपड़े, अवैध कॉलोनी, कोई लोग मजदूरी करते हैं, कोई फैक्ट्री में काम करते हैं, कोई हाथ ठेला चलाते हैं, इस तरह के लोग हैं, तो उनका उत्थान करना है। तो हम आज एक समय का हम भोजन क्या करा सकते हैं, उनको कथा सुना सकते हैं या उनको कोई यात्रा करा सकते हैं, मगर वो उसका स्थायी हल नहीं है। उनका स्थायी हल जब होगा जब उनका जीवन स्तर हमको ऊंचा करना पड़ेगा। आज जैसे मैंने बताया कि हमने वहां पे बिजली के खंभे लगाए, दस हजार बिजली के खंभे लगे, ट्रांसफार्मर लगे, तो घरों में थ्री फेज कनेक्शन आ गए, थ्री फेज कनेक्शन आ गए तो लोगों को रोजगार हो गए, लोग रेडीमेड के काम के काम घर घर में करने लग गए, पापड़ बेड़ी बनाने लग गए या अन्य घरेलू उद्योग लोग घर घर में करने लग गए। तो उनका जीवन स्तर तब उठेगा जब उनका वहां पर एक तरफ विकास होगा, दूसरी तरफ उनकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनको हम उपलब्ध कराएंगे। तो ये लोग सब समझते हैं कि अभी हाल ये चुनाव आए तो ये भोजन भंडारे हो रहे हैं, तीर्थ करा रहे हैं, ये कर रहे हैं, मगर जो स्थायी काम है वो विकास है।
भाई साहब, कांग्रेस में बहुत सारे उम्मीदवार हैं और विधानसभा एक में कई सारे दावेदार अभी उठ के आपके खिलाफ खड़े हुए हैं। बीते दो चुनाव से जनता आप में विश्वास जताती आ रही है। इस चुनाव में जो टक्कर है उसे किस तरह से देखते हैं?
मैं नहीं मानता हूँ, ये तो हर व्यक्ति का अधिकार है वो टिकट मांगे, मगर मैं तो सीधा सीधा मानता हूँ कि कांग्रेस से हमारी प्रतिस्पर्धा है और इस प्रतिस्पर्धा में हम सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। मैं आपको बताऊं, पहली बार मैं जब चुनाव जीता था तब मैं आठ हजार से जीता था, दूसरी बार मैं जब चुनाव जीता चौपन हजार से जीता, उसके बाद जब लोकसभा का चुनाव हुआ तो हम अट्ठासी हजार वोट से जीते। जब मैं पहली बार जब चुनाव जीता था जब हमारे दो तीन पार्षद थे, आज मेरे बारह पार्षद है, एक निर्दलीय हमारा पार्षद है, इस तरह तेरह पार्षद है और लगातार हम क्षेत्र में घूमते हैं। तो मैं इसकी चिंता नहीं करता हूं कि कौन आएगा नहीं, हम अपने कर्म में विश्वास रखें, अपने काम में विश्वास रखें तो जनता का दिल जीत सकते हैं।
Indore में जब जब चुनाव हुए हैं, फर्जी वोटर का जो मामला है बहुत गरमाया है और क्षेत्र क्रमांक एक से इस मुद्दे को आपने उठाया था, अलग अलग जो विभाग हैं वहां तक चुनाव आयोग तक शिकायत की। फर्जी वोटर्स को किस तरह से मानते हैं और ये जो फर्जी वोटर का मामला है ये किनके द्वारा फैलाए हुए, कहाँ से ये फर्जी वोटर आते हैं?
आपको मालूम होगा कम से कम आठ महीने पहले मैंने जब ओ पी रावत जी जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं वो आए थे, तब मैंने उनको लिखित में शिकायत की थी। मैंने जिला कलेक्टर को शिकायत की, मैं भोपाल जाके वहाँ निर्वाचन कार्यालय में शिकायत की और उसके मेरे पास आ, उनकी रसीदें जो मैंने कंप्लेंट की थी और मैंने उनको बताया कि कहाँ कहाँ पर आ, ये आ, नकली मतदाताओं की सूची बना रखी, कहाँ कहाँ पर अवैध मतदाता बना रखे, उनके मैंने वार्ड अनुसार उनको बोले, उनको साक्ष्य दिए थे। और ये जो आज कांग्रेस चिल्ला रही कि हमने जांच कराई। कांग्रेस तो अभी दो महीने पहले हुई, हमने मैंने महीने भर पहले, आठ महीने पहले, दस महीने पहले अनेकों बार उसकी शिकायत कर चुका हूँ। भोपाल में शिकायत कर चुका हूँ, निर्वाचन में दिल्ली में मैंने लिखे लिखा पढ़ी करी, उनको शिकायत करी कि ये इस तरीके के फर्जी है। जो चुनाव में अभी हाल आपके सामने लोग आ रहे हैं, जो आपने बताया कि कोई भंडारा कर रहा है, कोई लोटे बांट रहा है, कोई लड्डू बांट रहा है, कोई साड़ी बांट रहा है, ये इन्हीं लोगों ने इस तरह के फर्जी नाम बढ़ा रखे हैं। और आप देखेंगे पूरे Indore में सर्वाधिक अगर कोई फर्जी नाम मिले हैं तो एक नंबर में मिले। और ये ये जो ये सब कांग्रेस की करामात है।
वैसे अभी असम में लगभग चालीस लाख ऐसे लोग हैं जो भारतीय नहीं हैं, बांग्लादेशी हैं, और Indore शहर में भी कई बार ये मुद्दा उठा है कि जो प्रवासी बांग्लादेशी हैं उन्हें कहीं ना कहीं बाहर उनके मुल्क भेजा जाए। क्या मानते हैं बांग्लादेशियों का कितना वर्चस्व Indore में देखने को मिलता है और क्या प्रभाव चुनाव में इनका पड़ेगा?
वास्तव में बहुत ज्यादा चिंताजनक बात है। और आपने देखा होगा कि मैं अनेकों बार विधानसभा में मामला उठाया कि कुछ कांग्रेस के साथी अवैध कॉलोनाइजरों से मिलकर एयरपोर्ट के पीछे सरकारी जमीन पे कॉलोनी काट रहे हैं और वहां पर प्योर बांग्लादेशी लोग आ रहे हैं। उसकी मैंने लगातार शिकायत भी की है, मुख्यमंत्री को भी की है, गृह मंत्री को की है और पुलिस अधिकारियों को की, और इनकी भी सख्ती के साथ जांच होना चाहिए कि ये लोग यहाँ पर कैसे आए। और आने वाले समय में ये भी एक Indore में भी बहुत बड़ी समस्या होगी और इसको भी गंभीरता से लेके यहाँ पर भी इनको बाहर निकाला जाना चाहिए।
वैसा भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष भी आप हैं। एक तरफ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जन आशीर्वाद यात्रा के माध्यम से निकले हुए हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस जन जागरण यात्रा, पोल खोल यात्रा, इस तरह की यात्राएं निकालती है। दोनों यात्राओं को किस तरह से देखते हैं और क्या लगता है जो कांग्रेसी एकता है वो विधानसभा चुनाव में कितनी नजर आएगी?
मैं आपको बता दूं कि जब कांग्रेस की सरकार थी तब मध्य प्रदेश एक बीमारू राज्य था और न सड़क था, न पानी था, न बिजली था, कुछ भी नहीं था और आम आदमी बहुत समस्याग्रस्त था। और जब से प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है और मध्य प्रदेश में सड़क, पानी, बिजली और हर क्षेत्र में आ, हमने विकास किया। आज मध्य प्रदेश प्रगतिशील राज्यों की श्रेणी में आ गया है और हम देख रहे हैं कि आ, हमारा जो कृषि है, कृषि प्रधान वो हमारा प्रदेश हो गया है। पांच पांच बार हमको कृषि कर्मण पुरस्कार मिले हैं और दो बार तो मनमोहन सिंह जी की सरकार में मिले, तीन बार नरेंद्र मोदी जी की सरकार में मिले। तो वास्तव में एक तरफ किसान भी प्रसन्न है और जनता भी प्रसन्न है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार जहां पर विकास कार्य कर रही है, दूसरी तरफ कल्याणकारी योजना लागू कर रही है। आप देखें, जननी सुरक्षा हो, लाडली लक्ष्मी योजना हो, तीर्थ दर्शन हो या कन्यादान योजना हो। अभी हमारे मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी ने एक संबल योजना लागू की है। उस संबल योजना में जन्म से लेकर मृत्यु तक की सारी सुविधाएं गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों को दी जा रही है और निश्चित ही उनसे उनको उन लोगों को सीधा सीधा लाभ मिल रहा है और उस योजना में लगभग बीस लगभग बीस तरह की सुविधा उनको मिलेगी। तो आम जनता भी संतुष्ट है, आ, किसान भी खुश है, उद्योगपति भी खुश है क्योंकि बिजली मिल रही है।
और रोजगार के अवसर मिल रहे हैं। कांग्रेस का मात्र एक ढकोसला है इस तरह की करना, क्योंकि न तो कांग्रेस संगठित है, भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह संगठित है और ये माननीय शिवराज सिंह जी चौहान के नेतृत्व में चुनाव लड़ रही है। और मेरा विश्वास है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया है कि अब की बार दो सौ पार, और दो सौ पार ही दो सौ से ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी की आएगी और चौथी बार माननीय शिवराज सिंह जी चौहान मुख्यमंत्री बनेंगे।
अभी देखने में आ रहा है कि सोशल मीडिया पे दोनों ही दलों का जो वॉर है वो बहुत तेजी से नजर आता है, अलग अलग वीडियो देखने को मिलते हैं। एक वीडियो आपका भी चला था जब एम वाई अस्पताल में मंदसौर की बच्ची थी, सांसद जी आए थे और कांग्रेस ने फिर इस वीडियो के बाद बड़ी राजनीतिक स्तर पर इस बात को उठाया था। क्या मानते हैं वो जो बयान है वो कितना अलग था और किस तरह से उसको फिर बढ़ा चढ़ा कर अलग तरीके?
उस बयान को तोड़ फोड़ दिया गया है। आ, हमारे जो वहाँ के हमारे जो अभी सांसद हैं सुधीर जी गुप्ता, मैं और कुछ हमारे नेता लोग गए थे और हमने उनको उनसे मिल के आए, उनके माता पिता से मिले और उनके माता पिता से जब मिले तब फिर मैंने उन, मेरे पास आज भी फोटो है उनके, मैंने उनको विजिटिंग कार्ड दिया और मैंने उनसे बोला कि आपको किसी प्रकार की कोई तकलीफ हो, कोई कष्ट हो, पैसे की तकलीफ हो, कोई हो तो आप आधी रात को मेरे को फोन लगाना, मैं आऊंगा। तो उन दोनों ने मेरे को बोला कि बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हमको विश्वास दिलाया। तो मैंने उनको इतना बोला कि मेरे को धन्यवाद मत दो, आप सांसद जी को धन्यवाद दो, वो सवेरे चार पांच बजे से उठ के यहाँ पे आए। तो वो जो मेरा जो वर्षन था वो तो उन्होंने काट दिया, सांसद जी को धन्यवाद दो वो वहां से आए। इस तरीके से उन्होंने तोड़ मोड़ को मेरा वो जो वक्तव्य था उसको वो करा। उसके बाद भी बात का बतंगड़ नहीं बने, मैंने अपनी बात रखी और फिर वो बात सही हुई।
वैसे क्षेत्र में अस्पताल की एक बड़ी सौगात दे चुके हैं आप, कई सारे स्कूल बन चुके हैं। दो हज़ार अठारह का विधानसभा चुनाव है और निश्चित रूप से जनता विकास ही चाहती है। अब क्या प्राथमिकताएं होंगी और इस चुनाव के बाद जनता को और कौन कौन सी सौगातें हैं जो आपकी नजर में भी है?
हमारा उद्देश्य है कि हमारे मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी चौहान ने अवैध कॉलोनियों को वैध करने का जो प्रावधान लाए हैं, तो हम जगह जगह पर घूम रहे हैं, वहाँ के लोगों का जो रहवासी संघ उनको गठित कर रहे हैं, रहवासी संघ के माध्यम से उन बस्तियों को हम अवैध कॉलोनियों को वैध करने का प्रावधान का एक अभियान हमने चला रखा है। तो आने वाले समय में मेरा लक्ष्य होगा कि जितने भी विधानसभा क्षेत्र मांग एक है उसकी समस्त बस्तियों को हम वैध कर लें, उसलिए हमारे प्रयास भी चल रहे हैं और जो बाकी के जो विकास कार्य चल रहे हैं वो करें। यहाँ पर कोई खेल का मैदान हो, यहाँ पर अन्य जो सुविधा हो वो, इसी के साथ साथ अभी हाल मे, मेरा योजना चल रही है कि जो बाणगंगा का जो बचा हुआ क्षेत्र है वहाँ पे कुछ जमीन बची है हॉस्पिटल के पास में, तो बाणगंगा का जो थाना है वो थाने को हम वहाँ लेके आ रहे हैं, क्योंकि अभी जो अपन ने बाणगंगा का ब्रिज बनाया उस ब्रिज के नीचे थाना आ गया और उसके जो अप्रोच है वो पूरी तरह समाप्त हो गई है, लोगों को वहाँ आने जाने में तकलीफ होती है, तो हम वो थाना वहाँ पर बना रहे हैं। और भी कई योजना है कि जहाँ जहाँ पर अभी नर्मदा का पानी नहीं आ रहा, वहाँ नर्मदा का पानी पहुंचाना हमारा लक्ष्य है और वहाँ पर जो अन्य जो आवश्यक है उन आवश्यकताओं को पहुंचाना, उस लक्ष्य को लेकर हम काम करेंगे।
भाई साहब, ये जो Talented India हमारा पोर्टल है, बहुत सारे युवा और देश के बहुत सारे लोग आप जैसी शख्सियतों से मिलते हैं। देश के युवा मतदाताओं से क्या अपील रहेगी, खासकर जो इस चुनाव में पहली बार वोट दे रहे हैं?
उनसे मेरी अपील रहेगी कि हम लोग समझें, हम अंतर करेंगे पूर्व में कांग्रेस के शासन में क्या हुआ और नरेंद्र मोदी जी के शासन में क्या हुआ। शिवराज सिंह चौहान जी के पूर्व दिग्विजय सिंह जी का सरकार थी, उन्होंने क्या किया और वर्तमान के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी ने क्या किया, आपको जमीन आसमान का अंतर दिखेगा और उसी को देखकर हमको आ, अपना आ, मतदान पर निर्णय लेना चाहिए। अगर हम अपना अपने देश का भविष्य उज्जवल चाहते हैं, अपने यहाँ के नागरिकों का भविष्य उज्जवल चाहते हैं, तो निश्चित ही हमको भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े रहना चाहिए और आने वाले समय में विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जीते और फिर से नरेंद्र मोदी जी दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री बने, ये मेरी आप सबसे अपील है।
तो ये थे Indore विधानसभा क्षेत्र क्रमांक एक से विधायक Sudarshan Gupta जी, जिन्होंने राजनीति को लेकर अपने विचार रखे, जिन्होंने क्षेत्र में विकास को लेकर अपने विचार रखे और निश्चित रूप से जिस तरह से सकारात्मक विकास की राजनीति वे कर रहे हैं, उम्मीद यही की जा रही है कि जनता का समर्थन इसी तरह उन्हें मिलता रहेगा। बहरहाल the talented India talk show में इतना ही। अगले हफ्ते फिर नई शख्सियत के साथ आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।